तो हेलो SBWB गैंग, अजे भईया हीर, तो students आप सभी का algebra का paper आप अभी अभी देखे आए हो, मुझे पता है, सबसे पहले students मुझे मेरे comment section में हजारो comments चाहिए, कि भईया हमारा जो algebra paper है वो किस प्रकार से गया, मतलब कि मुझे जानना है students, मुझे भी यार बहुत जादा खु यह थे, उसी way में students, आप सभी बच्चे, प्लीज अगर हो सके students, तो 2 second लगेगा बस, नीचे प्यार से, याद से comment करना है, कि हाँ भी या, हमारा जो algebra का paper था, वो अच्छा गया है, जिसका moderate गया है, वो moderate लिखेगा, जिसका easy गया है, easy और जिसका hard गया है, फिर tension नहीं लेन सबस्क्राइब कर दो, सबसे बेला students, back to the topic, full roadmap होने वाला है students, आज के दिन और कल के दिन आपको क्या के चीज़े करनी है, जिससे कि हम परसो की जो हमारी geometry का जो paper है, उसमें हम महारत हासिल करें, कौन सा theorem करना है, किस प्रकार से पढ़ाई करनी है, आज कौन से chapters करने है, कौन से chapters को कितना जादा weightage दिया गया है, each and everything will be covered in this particular video, सबसे बेला students, हम सभी को बता है, आज है 13th of March, जाहिर से बात है, आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, थैरा हो मार्च है, आप अभी अभी आपका paper देके आए हो, evening और night आपके पास बचा है, मतलब afternoon का session भी होगा, जिसक में हम 2023 और 2022 के geometry का पूरा की पूरा paper one shot में निप्टाएंगे, आपने जैसे algebra का paper देखा होगा students, most of the things जो थे, वो पूरे के पूरे हमारे, बतलब related थे previous year question papers को, तो अगर आप previous year question papers अच्छे से कर लोगे, तो आप महारत हासिल कर सकते हो, अभी सबसे main चीज, आपको आज 4 घ घंटा, एक घंटा मेरे साथ आपको live में आना है, सबसे पहले आज कौन से कौन से chapters करोगे, ये जो bracket में 30, 30, 45, 45 लिखा है, ये क्या बोलते हैं, इसको ये जो है हमारे minutes है, ठीक है, minutes है, अभी सबसे पहले, जो chapter number one है, आज आपको 4 chapter निप्टाने, आप बोलोगे यार भीया करने का, तो करने का, ध्यान से समझना, सबसे पहले, आज आप chapter number one करोगे, जिसमें हमको सभी को पता है, बैचे similarity chapter है, अभी सुड़ेज ध्यान से सुनना, हेलो, तेरे से बात करो, अच्छे से देख वीडियो, similarity जो chapter है, ये आपको unit में भी आया था, आपको terms में भी आये थ चुका है, तो ये मैं मान के चलता हूँ, students की similarity के, most of the sums आपको आते होंगे, मतलब 80% sums तो भी आपको आते होंगे, अभी क्या करना है, जो sums आपको आते है, उसके बस steps देख लो, उसके बस formulas देख लो, उसके बस concepts देख लो कि किस प्रकार से sums को solve किया गया है, जो question नहीं आ र साइस भी निपताना है, solve example भी निपताना है, और problem set भी, ठीक है, उसके बाद, Pythagoras theorem, इत्ता सा पिद्दू सा है Pythagoras theorem, दो ही exercise है Pythagoras theorem में, जिसमें Pythagorean triplet वगेरा हमेशा पूछे जाते हैं, और दो-दो मार्क के लिए, फिर एक-एक मार्क के लिए, तो Pythagoras theorem को भी 30 मार दे रहे हैं, इसके पीछे भी सेम भीया के thinking है, कि आपको क्या करना है, जैसे आपको terms में भी पूछा गया था, units में भी पूछा गया था, prelims में भी पूछा गया था, तो same, आपको जो sums आते हैं Pythagoras theorem chapter के, वो sums बस आप पढ़ लो, उसके formulas देख लो, उसके concepts देख लो, जो sum नहीं आते हैं, वो आपको board book पे solve करना है, clear, उसके बाद construction, construction को students में 45 minutes दे रहा हूँ, अभी सुनो, construction का, हर एक exercise का, पहला sum solve करो, last sum solve करो, पहला sum solve करो, पहला sum solve करो, last sum solve करो, अभी देखो, पहला sum होता है, तो पहला sum, दूसरा sum और तिसरा sum, ये तीनो sums एक दूसरे से related हो होंगे तो, और fourth sum, fifth sum, six sum, ये जो छे sums, last के जो तीन sums होते है, ये उपर के तीन से related होता है, तो पहला sum कर लोगे, और last sum कर लोगे, ठीक है, first sum कर लोगे, और last sum कर लोगे, तो जाहिर सी बात है, आपके सभी चीज़े cover हो जाएंगे, तो students, construction को मैं 45 minutes दे रहा हूँ, अगर इ problem set भी करना है, ठीक है, तो 45 minutes दे रहा हूँ, फटा-फट करना, बैठ के timer लगा के बैठना, 45 minutes में फटा-फट से आर का बिरका बना के हो जाना चाहिए, ठीक है, समय लग रहा है, तो आप आपके प्रकार से भी जादा समय कर सकते हो, लेकिन जितना मैं offline में देता हूँ, तो कुछ sums है, starting के sums वो बहुत जादा simple है, बस दिक्कत कहा पे आती है, हमको prove that में दिक्कत आती है, prove that में के भी भी भीया starting के sums अच्छे है, कुछ 10-12 sums है, prove that के, उसमें के भीया जो last के 3 sums है, वो 3 sums को हमको जादा समय लगता है, लेकिन बाकी के तो simple आते है, तो formulas अच्छे से प अगर आप ये 4 chapters आज cover कर लेते हो, तो लगभग लगभग आप 27 marks cover कर लोगे, बस इन ही में से, मतलब कि इन 4 chapters के आपको exercise करने है, salt examples करने है, और problem set करने है, अगर ये 3 भी आपने कर लिया, जिस जिस प्रकार से मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप अराम से महारत हासिल कर सक अभी students, बहुत सारे बच्चे मुझे ये भी comments कर रहे थे, कि भाईया, हमारा तो मतलब 10 तो अभी होने ही वाला है, तो अभी 11, 12 में हम कौनची stream चूज करे, कैसे आगे बढ़े, क्या क्या करे, तो students attention नहीं लेना है, unacademy learning festival आ चुका है आप सभी के लिए, जिसमें students 7 days, जी या फिर 11 से आप 12 में जा रहे हो, या फिर कोई आपके भाईबेन है, जो repeaters भी है, तो उन सभी के लिए unacademy learning festival जिसको हम ULF ये नाम से भी जाना जाता है, जिसमें students सभी के सभी all live and recorded batches आपको मिलेंगे, paid batches, मतलब कि students जो भी paid batches थे ना, वो unacademy ने अभी पूरे के पू practice questions आपको मिलेंगे, mock test आपको मिलेंगे, PYQs, previous year question papers, study material भी आपको मिलेंगे, जो की महराश्रकी नहीं, बलकि इंडिया के top educators, जिन्हों ने उनके handwritten notes वगेरा सभी चीज़े provide किये है, और students, आप कभी भी इन से बात कर सकते हो, doubt आपका solve कर सकते हो, 24 by 7, students, आपको कैसा करना ह मैं बता रहा हूँ, सबसे पहले students, link जो है वो भीया ने एक description में दिया है, जैसे ही link description में दिया है, उस पे आप click करोगे, तो आपके यहाँ पे आपको आएगा कि mobile number आप put करो, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, which is आपका mobile number आपको put करना है, जैसे आप mobile number put करोगे, यह जो आपको आपका goal-select करना है, मतलब आपको JE करना है, यह फिर आपको NEET करना है, ठीक है, तो आपको बस आपका goal-select करना है, जो activation code होगा, वो अपने आप आप आजाएगा, ठीक है, वो auto-select होगा, और बस हो गया, बस आपको क्या करना है, एप्लिकेशन को download करना है, जैसे की पूरा की पूरा दिन मिलने वाला है अभी कल सुबह बहिया का एक एवर गृण सुबह बढ़ बढ़ल सूबह 9 वजे बढ़ल गर्यागा और यह जो है यह लाइव होगा which is 8.37 pm को तो देखो भाया ने कल तीन वीडियो अलाइन करके रखे हैं यह तीनों वीडियो देख लेना है उसके बाद आप घर पे self study क्या करोगे सबसे पहले students self study में आप सबसे पहले chapter उठाओगे which is आपका coordinate geometry अभी आप बोलोगे भी यह circle chapter का सबसे ज़्यादा डर लगता है circle chapter के बारे में आपने अभी तक कुछ बोला नहीं सुनो ध्यान लखना coordinate geometry में coordinate geometry के आपको सभी sums करने है अच्छे से करने है जो तीन तीन चारचार मार्क के sums होते है वो नवनित के अपेक्षित में से कर लेना अभी कोई बोलेगा भीया अपेक्षित नहीं है कुछ कर लो हमारे लिए तो students शहा coaching classes application है उस application में आपको free of cost मिल जाएगा अगर आपको circle नहीं भी आता है तो ध्यान में रखना circle के आप theorem अगेरा तो भी अच्छे से कर लेना रही बात theorem की तो theorem कुण से important है देखो भाईया ने उसका भी करके रखा है ये वाले जो चार थेरम है इन चारो थेरम में से एक थेरम आने के 100% chances है पहला है which is BPT दूसरा हो गया साइक्लिक कॉडिलेटरल तीसरा हो गया tangent second और चोटा हो गया inscride angle ये चारो थेरम students आपको कल करने है मतलब करने है मतलब 14th of March को आपको ये करना है 15 March से पहले क्योंकि students आप सभी को पता है भाईया ने बोला करने का तो करने का तो BPT basic proportionality theorem, cyclic cardilateral theorem, tangent second और iscride angle theorem ये चार थेरम students hands down इन में से ही बहुत बार examination में पूछे जाते हैं तो ये थेरम सबसे important होंगे अभी रही बाद students mensuration की, तो mensuration के देखो मैं अभी ही predict कर दे रहा हूँ कि shaded portion वाला sum और first round इन दोनों में से एक तो भी sum आएगा, मतलब आएगा ये compulsion है, हर साल का है ये shaded portion पे sum आएगा तो अगर भले ही आपका mensuration में से कुछ नहीं भी हुआ है तो shaded portion कर लेना है और first round की जो exercise है, first round की जो formulas है, वो अच्छे से कर लेना है, उसके steps अच्छे से देख लेना है clear है सबको, तो students ये जो road map है, please इसको अच्छे से follow करना 6,000 likes का मैं एम रख रहा हूँ, मेरे को नहीं मालूम, ढईलाग subscribers हमारे जल से जल्द complete हो जाने चाहिए, जितने भी बच्छे देख रहे है channel को subscribe करके रहा है, नहीं कर आना, mark अच्छा नहीं मिलेगा, मैं पहले बोल रहा हूँ मजा कर रहा हूँ, बट यार कर दो यार subscribe, ठीक है, तो students वापस एक बार एक summary रहा हूँ, 13 March को chapter 1, chapter 2, chapter 4, chapter 6 आपको निप्टान है, जैसे मैंने बोला, जितने minutes आपको बोला, फिर उसके बाद 14 March को आपको भीया के 3 वीडियो आएंगे, वो देख लेना है, coordinate geometry, circle, mensuration आपको क करना है, इन में से एक chapter आप skip कर सकते है, अगर आप circle skip कर रहे हो, लेकिन theorems आपको पूरे करने है, ठीक है, ये तीन theorems आपको उनके पूरे करके ही जाने है, मतलब करके ही जाने है, और mensuration chapter का, which is shaded portion और first run, तो I hope students, this video was very much valuable for you, और हाँ students, free of cost है, तो paid batches आपको free में मिल रहे है में आप enroll कर सकते हो, नीचे link description में दिया है, मलते students अगले वीडियो में चिल दैन, मचा देरो, फोट देरो, जाते जाते ये important questions का वीडियो देख के जाना, मिलते हैं